तो संघवाद से।
हाँ, पंचतंत्र लिखा गया, वो कश्मीर हमारा था। तू जानता ही क्या है कश्मीर के बारे में?
नमस्कार दोस्तों, तो अभी हाल ही में कल यानी कि 11 मार्च को Vivek Ranjan Agnihotri जी की much awaited film the Kashmir Files को सिनेमाघरों में रिलीज कर दिया गया था। इस फिल्म को दोस्तों सिर्फ साढ़े पाँच सौ स्क्रीन पर भारत भर में रिलीज किया गया था और उसी के बाद से दोस्तों सभी को इंतजार था कि आखिर ये फिल्म अपने पहले दिन कितने करोड़ की कमाई कर सकती है, क्योंकि दोस्तों Vivek Ranjan Agnihotri की जो पिछली फिल्म थी उसने महज 40 लाख रुपए से बॉक्स ऑफिस पे शुरुआत ली थी। और फिल्म The Kashmir Files को दोस्तों पहले से ही सिनेमाघरों में चल रही फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी, साथ ही साथ दोस्तों कल रिलीज हुई बिग बजट फिल्म राधे श्याम से भी क्लैश का सामना करना पड़ा था। ऐसे में दोस्तों सभी के मन में ये सवाल था कि इन सब क्लैश के बावजूद और कम स्क्रीन पर रिलीज होकर फिल्म The Kashmir Files आखिर कितने करोड़ की ओपनिंग ले सकती है। तो दोस्तों आपको बताते चले कि फिल्म The Kashmir Files ने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पे कल चार करोड़ पच्चीस लाख रुपए का कलेक्शन हासिल किया है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म के डायरेक्टर Vivek Ranjan Agnihotri जी ने खुद अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से इस फिल्म के first day world wide box office collection reveal किए हैं, जिसके साथ उन्होंने लिखा, A new beginning, a new revolution, started by a very small film with the biggest tragedy of the oldest civilization. Gratitude to every Indian. साथ ही दोस्तों आपको बताते चले कि फिल्म The Kashmir Files को जिस तरह का रिस्पांस ऑडियंस की तरफ से मिल रहा है उसे देखकर ये कहना गलत नहीं होगा कि फिल्म के आज यानी कि सैटरडे और कल यानी कि संडे के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस में हमें जबरदस्त ग्रोथ देखने को मिलने वाली है। और यदि दोस्तों इस फिल्म को ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज किया गया होता तो ये फिल्म दोस्तों कई सारे बॉक्स ऑफिस के रिकॉर्ड तोड़कर 10 से 15 करोड़ की भी ओपनिंग हासिल कर सकती थी। तो दोस्तों फिल्म The Kashmir Files के इस बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर आपका क्या कहना है? साथ ही दोस्तों आपको क्या लगता है कि फिल्म The Kashmir Files को यदि ज्यादा स्क्रीन पर बॉक्स ऑफिस पर रिलीज किया जाता तो ये फिल्म कितने करोड़ की ओपनिंग लेती? हमें अपने प्रेडिक्शन कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही इसी तरह की अपडेट्स के लिए बने रहिए चैनल के साथ, कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही में दिख रहा है बेल आइकन को भी दबा दीजिए।